कबीरदास जी ने कहा है, धीरे धीरे रे मना, धीरे सब कुछ होए, माली सींचे सौ घड़ा, ऋतु आए फल होए। वेलकम बैक, मैं मोटिवेशनल स्टोरी के साथ आपके सामने फिर से हाजिर हूँ। आज की छोटी सी कहानी है, किसी समय में एक छोटे से जगह में, छोटे से गाँव में एक व्यक्ति का पूरा परिवार रहता था। परिवार बहुत ही बड़ा था। वो व्यक्ति छोटे मोटे काम करता, छोटी मोटी दुकानें करता, उसके परिवार और सगे संबंधी सब कुछ बहुत बहुत ही गरीब थे। किसी तरह से वो लोग अपना काम चलाते थे, खाना पीना खाते थे और गुजर बसर करते थे। वो व्यक्ति अपने छोटे से गाँव के हाट में कभी कभी कपड़ों की दुकान लगाता और जो कुछ बचते उसी से अपना गुजारा भत्ता करता था। उस व्यक्ति का एक पुत्र था जो काफ़ी तेज था, काफ़ी होशियार था। वो भी अपने पिता को कपड़े बेचने में सहयोग करता, मदद करता, हाट में, गाँव में घूम घूम के कपड़े बेचने में सहयोग करता। एक दिन पिता ने कहा कि बेटा, अब तुम धीरे धीरे बड़े होते जा रहे हो। हालाँकि वो लड़का उतना बड़ा नहीं था, वो लड़का छोटा ही था। अब तुम घूम घूम के कुछ कपड़े बेचो, कुछ ऐसा करो कि हम लोग आगे बढ़ सकें, नहीं तो हम लोग पीढ़ी दर पीढ़ी बहुत ही मेहनत करके छोटे से पैसे में अपना गुजारा कर रहे हैं। इस तरह हम लोगों का जीवन अच्छे से नहीं बीत रहा है। तो बोला, पिताजी बिल्कुल मैं आपकी बातों को मानूँगा। तो पिता ने कहा कि ये यहाँ से कुछ टी शर्ट लो, ये एक टी शर्ट है, जाओ इसे, इस टी शर्ट का कीमत एक डॉलर है, जाओ कुछ ऐसा करो कि ये टी शर्ट दो डॉलर में बिक जाए। लड़का ने कुछ नहीं कहा और वो टी शर्ट उठाया और उसे बेचने के लिए निकल गया। वह गाँव से बाहर रेलवे स्टेशन के पास गया और वो टी शर्ट को बेचने की कोशिशें करने लगा। काफ़ी कोशिशें की, सुबह से शाम हो गया। अंततः किसी भी प्रकार से उसका वो टी शर्ट दो डॉलर में बिक जाता है। वो वहाँ से घर आता है, अपने पिता को कहता है, पिताजी पिताजी वो टी शर्ट तो दो डॉलर में बिक गई। पिता ने कहा। दूसरे दिन पुनः पिता उसे एक टी शर्ट देता है और कहता है कि बेटा इस टी कुछ ऐसा करो कि ये टी शर्ट तुम्हारा बीस डॉलर में बिक जाए। लड़का सोच में पड़ जाता है कि भाई ये बीस डॉलर में कौन टी शर्ट लेगा। फिर भी वो पिता को कुछ नहीं कहता है और घर में पड़े हुए पुराने कपड़ों में से एक मिकी माउस बना हुआ था, उसको काट लेता है और वो उस टी शर्ट के ऊपर उसे लगाकर धीरे धीरे सिलाई कर देता है, लेकर पास के शहर में चला जाता है। वहाँ वो शहर में एक बड़े से स्कूल जिसमें बड़े बड़े घरानों के बच्चे पढ़ते थे, वहाँ चला जाता है छुट्टी के वक्त और वो उस टी शर्ट को बेचने की कोशिशें करने लगता है। कहता है ये टी शर्ट लो, मात्र बीस डॉलर के, मात्र बीस डॉलर के, बहुत अच्छे हैं। तभी उसमें से एक बच्चा मिकी माउस के तस्वीर देखकर बहुत खुश होता है और वो अपने पिता से जिद करता है कि ये टी शर्ट उसे खरीद दे। पिता ना चाहते हुए भी अपने बच्चे को वो टी शर्ट खरीद कर देते हैं और इस बच्चे से पूछते हैं, अरे ये मिकी माउस वाला टी शर्ट तुमने खुद बनाया है? इसने कहता है, जी महोदय, मैंने इसे खुद मेहनत करके बनाया है। फिर वो व्यक्ति खुश होकर उसे दो डॉलर एक्स्ट्रा टिप में दे देते हैं। वो लड़का बहुत खुश होता है और अपने घर आता है, अपने पिता से कहता है कि पिताजी पिताजी, वो टी शर्ट तो मैंने बीस डॉलर में बेच दिया, दो डॉलर एक्स्ट्रा मिले। पिता कहते हैं, वाह शाबाश। अगले दिन पिताजी उसे फिर एक टी शर्ट देते हैं, कहते जाओ इस टी शर्ट को सौ डॉलर में बेच दो। लड़का फिर कुछ नहीं कहता है और उस टी शर्ट को लेकर पास के शहर में वह दूसरे टी शर्ट को लेकर पास के शहर में जाता है तो देखता है कि बहुत बड़े होल्डिंग लगे हुए हैं, काफ़ी भीड़ है। तो उसे कुछ बच्चे को समझ में नहीं आता है यहाँ क्या हो रहा है। उस समय एक बहुत बड़े चीज़ों का उद्घाटन करने के लिए एक बहुत ही प्रसिद्ध एक्ट्रेस पहुँची हुई थी, इसलिए वहाँ भीड़ लगा था। वो बच्चा उस टी शर्ट को लेकर भीड़ में घुस जाता है और एक्ट्रेस के पास किसी भी तरह से कोशिश करते करते पहुँच जाता है और एक्ट्रेस को कहता है कि मैं उस आपका फ़ैन हूँ, आपको बहुत पसंद करता हूँ, कृपया करके अपना ऑटोग्राफ इस टी शर्ट पे देने का कष्ट करें। वो एक्ट्रेस खुशी खुशी उस छोटे से बच्चे को अपना ऑटोग्राफ, बड़ा सा ऑटोग्राफ उस टी शर्ट पर दे देती है। लड़का बहुत खुश। उस ऑटोग्राफ वाले टी शर्ट को लेकर वह बच्चा भीड़ बड़े चौराहे पे जाता है और ऊँचे स्थान पे खड़े होकर चिल्ला चिल्ला कर कहता है कि ऑटोग्राफ वाले टी शर्ट ले लो, एक्ट्रेस का ऑटोग्राफ वाला टी शर्ट ले लो, अभी अभी ऑटोग्राफ लिया है हमने। इतने में वहाँ भीड़ लग जाती है और उस टी शर्ट के लिए बोली लगने लगती है। वो टी शर्ट आसानी से महँगा बिक जाता। आप जानते हैं वो बच वो बच्चा था माइकल।